Uttarakhand में जानलेवा Cold Attack के बीच देवभूमि आने वाले सैलानियों को दिसंबर के आखिरी सप्ताह तक बर्फबारी के लिए तरसना पड़ रहा है। हालांकि यहां सर्दी का सितम कम नहीं है और रात के वक्त तापमान -5 डिग्री तक लुढ़क जाता है। ठंड से हाथ पांव जम जाते हैं और कई जगहों पर तो ठंड से मौतें भी हो रही हैं। वहीं दूसरी ओर चमोली की नीति घाटी में हालात थोड़े अलग हैं। यहाँ रहने वाले लोगों ने गांव खाली कर दिए हैं और शीतकालीन प्रवास पर वह जा चुके हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि उनका गांव पूरी तरह से बर्फ में जम चुका है। झरने, नदियां, धारे सब सफ़ेद चादर में तब्दील हो चुके हैं। इतना ही नहीं, अब हम आपको जो तस्वीर दिखाने जा रहे हैं उसे देखकर आपका मन मोहित होगा। इसके अलावा आप भगवान शिव के एक अलग स्वरूप को भी देख सकते हैं और वो स्वरूप देखने का सौभाग्य आपको इन तस्वीरों में मिलेगा। तो ये बाबा बर्फानी का मंदिर है। लोग इसे छोटा अमरनाथ के नाम से भी जानते हैं। यहाँ महादेव 6 माह तक बर्फानी के अवतार में मौजूद रहते हैं और बाकी 6 महीने शिवलिंग के आकार में। बाबा के दर्शन के लिए हालांकि इन दिनों श्रद्धालुओं का यहाँ पहुँचना बेहद मुश्किल है, लेकिन जब शिवलिंग के अवतार में महादेव रहते हैं तो लोग यहाँ खूब आते जाते रहते हैं। यहाँ शीतकाल में भोलेनाथ की जटाएं पूरी पहाड़ी पर बिखरी हुई दिखाई देती है और देखने में वह बेहद आकर्षक लगती है। हालांकि गांव वाले बताते हैं कि इस मंदिर का असली नाम टिम्मर सैन महादेव है।
यहाँ पे सर हम ये नीचे रोड का काम चल रहा है कंपनी में, वहाँ पे काम करते हैं जी। ठंड तो सब यहाँ पे बहुत है जी। रात में तो -10 डिग्री 12 डिग्री तक टेम्परेचर चला जाता है जी। दिन में भी 2 डिग्री 3 डिग्री तक ऐसे टेम्परेचर है जी। और आप देख रहे हैं जी ये झरने छोटे मोटे जो झीलें हैं ये सब जम गई हैं जी बर्फ़ की वजह से। और जैसे जैसे बर्फ़ और ठंड बढ़ती जाएगी तो ये सारा जम जाएगा जी आगे। पिछले साल तो ये इससे भी ज़्यादा ठंड थी सर और जम गया था ये, लेकिन इस बार थोड़ा कम है सर।
uttarakhand के चमोली के नीति से 10 किलोमीटर पहले कुरगटी में भी जबरदस्त सर्दी का सितम देखने को मिल रहा है। यहाँ रहने वाले मजदूरों का कहना है कि यहाँ नदी नाले सब जम चुके हैं। रात को वह घरों से बाहर नहीं निकलते हैं। यहाँ तक कि तापमान -10 डिग्री तक आ चुका है। ऐसे में यहाँ रहना बेहद मुश्किल है।
पहाड़ों में भले ही इस बार दिसंबर के महीने में बर्फबारी देखने को नहीं मिल रही है, लेकिन सर्दी का सितम सातवें आसमान पर पहुंच चुका है। इस समय हम मौजूद हैं नीति घाटी में और देख सकते हैं यहाँ पे बाबा बर्फानी भोलेनाथ का जो मंदिर है वो पूरी तरह बर्फ का आकार ले चुका है और भोलेनाथ बाबा बर्फानी के रूप में विराजमान होने को तैयार है। सर्दी यहाँ पे इतनी है कि रात का तापमान -15 से 20 डिग्री तक लुढ़क रहा है। यहाँ पे इस समय गांव खाली हो चुके हैं। भारतीय सेना और ITBP ही यहाँ पे सीमांत में मौजूद रहती है, लेकिन सर्दी का सितम देख सकते हैं, हर तरफ सिर्फ बहता पानी, टपकता पानी, जितने भी पानी है सारे यहाँ पे जम चुके हैं।
चाहे नदी हो या नाले, हर तरफ सिर्फ इस समय पानी जमा हुआ दिखाई दे रहा है और बर्फ का आकार ले चुका है। कमल नयन सिलोड़ी, GNT, Chamoli.